नमस्कार दोस्तों दोस्तों आप सभी का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि दोस्तों अगर आप क्लास 12 में हैं तो आज हम बात करेंगे केमिस्ट्री में हेलो एल्केन चैप्टर की। दोस्तों बता दें कि अगर आप क्लास 12 में हैं तो आपका बोर्ड एग्जाम बहुत करीब आने वाला है। तो दोस्तों बता दें कि उसकी तैयारी को देखते हुए हम इस टॉपिक को अलग अलग पार्ट में करके ला रहे हैं, ठीक है। बताइए दोस्तों, देखिए टॉपिक क्या है हमारी, Chloroform बनाने की प्रयोगशाला विधि है, उसको रासायनिक अभिक्रिया के द्वारा समझाना है। और बता दें कि एथिल एल्कोहल तथा एसीटोन से Chloroform कैसे प्राप्त करेंगे, अभिक्रिया सहित समझाना है। दोस्तों बता दें कि क्लास 12 की केमिस्ट्री का एक चैप्टर है हेलो अल्केन, और उसमें यह बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिया गया है जो कि हर बार एग्जाम में पूछा जाता है किसी न किसी तरीके से। दोस्तों बता दें कि क्वेश्चन कई तरीके से पूछा जा सकता है, जैसे क्या होता है जब करके पूछा जा सकता है, या फिर आपसे पूछा जा सकता है कि Chloroform बनाने की प्रयोगशाला विधि का सचित्र वर्णन भी पूछ सकता है, या फिर आपसे पूछ सकता है कि Chloroform बनाने की रासायनिक अभिक्रिया का रासायनिक समीकरण दीजिए, वो भी करके पूछ सकता है, या फिर Chloroform को दो विधियों से बनाया जाता है, सॉरी दो यौगिकों से बनाया जाता है, एक एथिल अल्कोहल से बनाया जाता है, दूसरा एसीटोन से बनाया जाता है। दोस्तों बता दें कि इस तरह भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि एथिल अल्कोहल से Chloroform कैसे प्राप्त करेंगे, ठीक है, या फिर पूछा जा सकता है कि एसीटोन से Chloroform कैसे प्राप्त करेंगे, रासायनिक अभिक्रिया देकर समझाइए, ठीक है। तो आइए इस वीडियो में हम लोग ये देखेंगे कि इसका आंसर हम लोग कैसे दे पाएंगे, ठीक है, बड़े ही आसानी से, बड़े ही सरलता से, बड़े ही सरल तरीके से। और बता दें कि कैसे एसीटोन तथा एथिल अल्कोहल दोनों से ही हम Chloroform को बना सकते हैं। तो आइए चैनल पर बने रहिए दोस्तों। अगर हाँ चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए, और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए और अपने फ्रेंड सर्कल में ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिए। आइए दोस्तों चलते हैं, बिना टाइम पास के शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखिए एथिल अल्कोहल है और एसीटोन है, दोनों से हमको Chloroform बना सक, बनाना है, दोनों से हम Chloroform को बना सकते हैं। और बता दें कि जब आपसे पूछा जाए Chloroform बनाने की प्रयोगशाला विधि है, अगर आपसे पूछा जाए तो आप किसी से भी बना सकते हैं, एथिल अल्कोहल से भी, एसीटोन से भी, जैसे आपको अच्छा लगे, ठीक है। लेकिन अगर आपसे एथिल अल्कोहल पूछ दिया तो पहले हम लोग एथिल अल्कोहल देखते हैं, ठीक है। जब जब एथिल अल्कोहल की अभिक्रिया विरंजक चूर्ण से कराई जाती है तो उसके ऑक्सीकरण, हैलोजनीकरण और जल अपघटन से Chloroform बनता है। इतना हिंदी में लिख करके और ये रिएक्शन आप लिख देंगे तो पूरी पूरी बात आपकी 100% गारंटी के साथ सही मान ली जाएगी, ठीक है। और ये रिएक्शन आपको देना है, जब आप ये रिएक्शन देंगे तो आपको 100% नंबर भी मिलेगा, ठीक है। तो आशा करते हैं आपको ये चीज समझ में आ गई होगी। अब दूसरी चीज क्या है कि अगर आपसे कहा जाए कि एसीटोन से Chloroform कैसे बनाएंगे तो क्या करना है आपको, आइए देखते हैं, फटाफट देखेंगे थोड़ा, ठीक है, क्योंकि आप एक बार समझ चुके हैं। देखिए मान लेते हैं यह एथिल अल्कोहल से हो गया ए और आपको एसीटोन से बनाना है तो बी, ठीक है। एसीटोन से आपको क्या करना है, Chloroform बनाना है। तो आइए सबसे पहले चलते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, सी ए ओ एच ट्वाइस को, सी ए ओ एच ट्वाइस को नहीं, सबसे पहले आपको क्या करना है, देखिए अगर आपको एसीटोन से Chloroform बनाना है तो सबसे पहले क्या करना पड़ेगा आपको, देखिए C A O C L two को यानी विरंजक चूर्ण को पानी में डालना है, पानी मतलब एच टू ओ में डालना है, तो क्या हो जाएगा, वही चीज होगा जो ऊपर ऊपर हुआ है, सी ए ओ एच का ट्वाइस बन जाएगा, ठीक है, प्लस सी एल टू गैस बन जाएगी, गैस बन जाएगी, ठीक है। चलिए यही गैस आगे काम में आएगी, यूज में आएगी, ठीक है। अब देखिए ये आपका क्या है, C S three C O C S three, आपको मालूम होगा सी ओ बीच में आ गया, जब सी ओ बीच में आता है तो क्या हो जाता है, कीटोन, यानी यह कीटोन ग्रुप का कोई सदस्य है। सदस्य मतलब एक दो तीन, तीन है तो तीन कार्बन को प्रोपेन कहते हैं, और ये सी ओ आ गया तो अंत में ओ लगेगा तो ये हो जाएगा प्रोपेनोन, और इसी का व्यापारिक नाम होता है एसीटोन। दोस्तों बता दें कि कीटोन श्रेणी का यह सबसे पहला सदस्य है, ये बात आपको नोट करनी चाहिए, ठीक है। यह एसीटोन है और इसी एसीटोन से हम लोग क्या बनाने वाले हैं, Chloroform. तो यह एसीटोन है, लेकिन इसके पहले हम लोग क्या निकाल चुके हैं, क्लोरीन गैस बना चुके हैं। क्लोरीन गैस, वह क्लोरीन गैस यहाँ आएगी, इससे क्रिया करेगी तो हमको तीन सी एल टू से हम अपक्रिया करा देंगे। अब आप बोलेंगे तीन सी एल टू से क्यों अपक्रिया कराएंगे, क्योंकि देखिए यहाँ पर तीन एच है, तीन एच है, यहाँ पे तीन दूना छह सी एल हो गया, छह सी एल हुआ तो तीन सी एल माइनस होगा, तीन सी एल प्लस होगा। वही बात जैसे ऊपर सीखे हैं, यहाँ पर तीन एच पे प्लस आएगा और यहाँ से तीन सी एल पे माइनस, तीन सी एल पे प्लस आएगा, तो जो यहाँ का माइनस वाला सी एल है तीन बार, उसके साथ ये तीन एच मिला देंगे, और जब ये तीन एच यहाँ से जाएगा तो जो यहाँ से तीन सी एल प्लस वाला है वो यहाँ आकर इसके जगह बैठ जाएगा, यानी आगे बनने वाला क्या है, देखिए सी सी एल थ्री बन जाएगा। जब यहाँ से सी एल जाएगा, यहाँ पे इनको हटा के यहाँ जब बैठेगा तो क्या हो जाएगा, तीन सी, गड़बड़ हो गया, क्या बनेगा देखिए C C L three C O और सी एच थ्री प्लस तीन एच सी एल, ठीक है। मालूम हो गया होगा कैसे बना, फिर से बता दें, तीन दूना छह सी एल है, तीन सी एल माइनस होगा, तीन सी एल प्लस होगा, यहाँ से तीन सी एल, तीन एच पर प्लस आएगा, ठीक है। जब इस तीन एच पे प्लस आएगा तो ये तीनों एच जाएगा, यहाँ से तीन सी एल माइनस वाले के साथ क्रिया करके तीन एच सी एल बनाएगा, ठीक। और जब यहाँ से तीनों एच चला जाएगा तो यहाँ से बचा हुआ जो तीन सी एल है वो इसके जगह पे आके सेट हो जाएगा, तो ये हो जाएगा C C L three C O C S three, C C L three C O C S three, ठीक है। अब अगर इतना आपको मिल गया, ये क्या है आपको मालूम होगा, तीन बार क्लोरीन आ गया तो ट्राई क्लोरोप्रोपेनोन हो गया, ठीक है। अब यही आएगा, अब क्या करेगा, ठीक है, देखिए C C L three C O C S three कितनी बार, दो बार, इसको दो बार लेना है, प्लस ऊपर से ये सी एल टू अपक्रिया कर चुका, अब ये बचा है सी ए ओ एच का ट्वाइस। देखिए अगर इस स्टेप को आप इस तरह लिख देते हैं C C L three C O C S three, यानी ये दोनों ही एक बार में हो रही, दोनों अपक्रिया एक साथ हो रही, ठीक है। ये दोनों दो अपक्रिया नहीं है, एक ही है, पहला लाइन, दूसरा लाइन और ये तीसरा लाइन है, ठीक है। ध्यान समझने की कोशिश करिएगा। अब यह आएगा, इन दोनों से अपक्रिया करेगा, ठीक है, इन दोनों से अपक्रिया करेगा, तो इसको आप कैसे लिख सकते हैं, ऐसे भी लिख सकते हैं सी ए ओ एच O H, ऐसे भी लिख सकते हैं। ये वाला H यहाँ आ जाएगा, ये वाला H यहाँ आ जाएगा, ठीक, और ये यहाँ से टूट जाएगा, ये भी यहाँ से टूट जाएगा। ध्यान समझिएगा, C C C L three, C C L three, अगर ये वाला H यहाँ आ जाए तो ये, ये हो जाएगा C H C L three, ये वाला H अगर यहाँ आए तो ये हो जाएगा C H C L three, वही होगा। क्या हो जाएगा, दो, ये दो बार हो जाएगा, एक बार यहाँ, एक बार यहाँ, और ये यहाँ, ये यहाँ, तो क्या हो जाएगा टू सी सी एल थ्री और एच आ जाएगा। एच कहाँ से आया, यहाँ से आया, यहाँ से आया, एक बार दो बार, यहाँ पर दो बार हो गया, प्लस क्या बचा है, C S three C O, C S three C O, C S three C O, कितनी बार बचा, दो बार बचा, ठीक है, दो बार बचा। यह भी है, इनको भी ले लीजिए, यहाँ पर इनको भी ले लीजिए, यानी ये क्या हो गया, सी एस थ्री सी ओ दो बार। इसको क्या पढ़ते हैं, एसीटेट पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं, एसीटेट। और ये क्या है, सी ए, ये यहाँ सी ए जो बचा हुआ है यहाँ लिख देंगे, पूरा क्या हो जाएगा ये कैल्शियम, कैल्शियम एसीटेट, क्या हो जाएगा, कैल्शियम एसीटेट। ये क्या हो गया, ये हो गया Chloroform. क्या हो गया दोस्तों, Chloroform. अगर यहां पर देखेंगे इस, इस स्टेप का क्या नाम होगा, इस स्टेप का क्या नाम होगा, इसका क्या नाम होगा, तो देखिए यहाँ ये पानी से क्रिया हो गई विरंजक चूर्ण की, तो इसको कह देंगे जल अपघटन। क्या कहेंगे, जल अपघटन। यहाँ पर किससे अपक्रिया हुई है, एसीटोन की, क्लोरीन से। क्या लिखेंगे, हैलोजनीकरण या क्लोरीनीकरण। यहाँ पर ये पानी की तरह ही है, तो पानी से अपक्रिया हो गई किसकी, ट्राइक्लोरोएसीटोन की, तो यहाँ पे क्या कहेंगे, जल अपघटन। क्या कह देंगे, जल अपघटन। अगर आपसे पूछा जाए कि आप एसीटोन से Chloroform कैसे प्राप्त करेंगे, तो आपको कहना होगा या लिखना होगा, क्या लिखना होगा कि जब एसीटोन की क्रिया विरंजक चूर्ण से कराते हैं तो क्या होता है, Chloroform बनता है। ठीक है, यह अपक्रिया क्या हो गई, हैलोफार्म अपक्रिया हो गई एक तरह से, क्योंकि इस अपक्रिया में क्या बनता है, Chloroform बनता है। ठीक है, तो इस वीडियो में आप देखे हैं कि Chloroform को कैसे बनाते हैं। ठीक है, प्रयोगशाला में अगर Chloroform बनाना है तो किस रासायनिक अपक्रिया को देखकर आप Chloroform को बना सकते हैं या लिख सकते हैं, वो चीज़ आप यहाँ पे देखे हैं। इस वीडियो में हम लोग दो चीज़ों से, दो रासायनिक पदार्थों से हम लोग Chloroform को बनाए हैं, एक एथिल अल्कोहल से और दूसरा एसीटोन से। ठीक है, तो आशा करते हैं आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए, और अगर कहीं कुछ संदेह रह गया था, रह गया है तो उसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। दोस्तों अगर चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड सर्कल में इसको शेयर कीजिए। मिलते हैं इसी तरह के कंटेंट के साथ अगली वीडियो में, तब तक आप खुश रहिए, बेस्ट रहिए, मस्त रहिए, आपका दिन शुभ हो।